आई थी, उस घर का माहौल के बारे में मैं आज आपको बताना चाहती हूँ। मेरी आई जो थी, आई और बाबा बहुत ही रिलीजियस थे। पूजा पाठ, हर भगवान हमारे मंदिर में, खानापुर के घर के मंदिर में कोई ऐसा वो नहीं था कि कोई भगवान नहीं है। सारे जितने भी भगवान हैं वो सारे उसमें थे। मतलब आई ने बहुत अच्छे से मंदिर को सजा के रखा था। पूजा पाठ करना, घर के सामने मलप्रभा नदी थी, वहाँ जाके रोज वो नहा धो के आती थी। नहा के गीले कपड़ों में घर आती थी। घर में आके फिर सारे भगवान की पूजा पाठ करके फूल माला सब चढ़ा के फिर वो मतलब खाना खाती थी। चाय वगैरह जो भी है ब्रेकफास्ट वो करती थी। तो ऐसे उसका रोज का रूटीन था। जब नदी जाती थी तो वहाँ पे रेत जो होती है नदी में, वो रेत से वो शिवलिंग बनाती थी। शिवलिंग प्रॉपर अच्छा सा शिवलिंग बना के उसकी पूजा करके फूल वगैरह घर से ले जाती थी और उस शिवलिंग की पूजा करके वो घर आती थी। उसके बाद नदी में जो भी नहाने जाते थे वो सब उस शिवलिंग की पूजा करते थे। पूजा पाठ करना, उसको जप करना, तप करना, मंदिर जाना और अभिषेक करना, मतलब हर त्योहार प्रॉपर तरीके से वो करती थी। भगवान के ऊपर उसकी बहुत श्रद्धा थी। और यहाँ जो मैं Murgod जी के घर आई, यहाँ पे माहौल टोटली अलग था। यहाँ मैं आई तो कोई इनके घर में कोई मंदिर नहीं था। मंदिर की जगह उन्होंने अपने माँ बाप की फोटो रखी थी। मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, ये तो मैं बचपन से सुनते आ रही थी, लेकिन उसका रियल अर्थ क्या है? हम भगवान की पूजा करते आ रहे हैं जिसको हमने कभी नहीं देखा, लेकिन जो माँ बाप है उसकी पूजा करते हुए मैंने पहली बार लाइफ में इनके घर में देखा। तो मेरे ससुर जी की फोटो मंदिर में रखी थी। ये मेरे ससुर जी है और ये मेरी सासू माँ है, मदर इन लॉ। तो दो देखिए कितनी सिंपल और बहुत ही अच्छे स्वभाव की थी, बहुत ही अच्छे स्वभाव की। और इनके घर में मातृदेवो भव पितृदेवो भव मैंने आपको बताया, उसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये ये देखिए, ये मेरे ससुर जी हैं जो अपनी माँ को, मतलब Murgod जी की दादी है ये, तो वो अपने दादी को पैर छू रहे हैं। और देखिए पूरा सिर जो है वो नतमस्तक बिल्कुल उनको पैरों के ऊपर अपना सिर रख के आ, मतलब पूजा कर रहे हैं। तो यही प्रथा हमारे घर में थी। मतलब आ, माँ को वो जितना पूछते थे मेरे ससुर, वही इनके बच्चों में आ गया। तो Murgod जी भी अपनी माँ को इसी तरह पूछते रहे। जैसे घर में माहौल होता है ना, बच्चे देखते हैं कि आ, हम सोचते हैं बच्चों को क्या पता चलता है, लेकिन बच्चों का ऑब्जर्वेशन बहुत ज़्यादा होता है। जैसे उन्होंने अपनी माँ को देखा, अपने पापा को देखा, वैसे ही उन्होंने अपनी माँ के साथ व्यवहार किया। मतलब पूछते थे, लिटरली इतना पूछते थे। हर महीने जो तनख्वाह आती थी वो तनख्वाह ला के और थर्टी फर्स्ट को या थर्टीएथ को जो तनख्वाह आती थी वो ला के अपने माँ के हाथ में देकर अपना सिर इसी तरह से, जैसे हमने ससुर ने आपको दिखाया, ऐसे अपना सिर वो उनके पैरों पर रख के पूरा अच्छे से नमस्ते करके अपने अव्वा का आशीर्वाद लेते थे। अव्वा मतलब आई का आशीर्वाद लेते थे। ईश्वरप्पा Murgod और भीमराव Murgod दोनों गवर्नमेंट जॉब में थे और ऐसे भाई मैंने कहीं नहीं देखे। इतना प्यार दोनों में, इतना प्यार और इतनी श्रद्धा अपनी माँ के लिए, वो बहुत ही मैंने लाइफ में कभी नहीं देखा था। इवन हमारे घर में भी इतना प्यार नहीं था जितना मैंने इनके घर में देखा। देखिए ना कितना बढ़िया एग्जाम्पल था कि मेरी अगर माँ तुम्हें कुछ कहेगी कि ये आ, ऐसे मत करना, इसमें मिर्ची नहीं डालना या इसमें तीखा नहीं डालना या इसमें नमक ज़्यादा थोड़ा सा हल्का डाल देना, लहसुन मत डालना, लेकिन मेरे हस्बैंड मेरे को ऐसे समझाते थे, डालो लेकिन उसको मन को दुख मत देना, उसका मन दुखी मत करना, उसको ये मत बोलना कि नहीं नहीं वो डालने से ही अच्छा होता है और मैं डाल के बनाऊँ। देखिए, और उसमें उस समय मेरी एज बहुत कम थी, उस समय मैं नहीं समझ पाई, लेकिन धीरे धीरे मैं भी माँ बन गई तो मुझे अच्छे से वो बात समझ में आने लग गई। और वही संस्कार जो बीज उन्होंने बोया था, मीठा फल जिसमें आया था, वही मीठा फल बच्चों में आया और वही मीठा फल बच्चों ने खाया और फिर उनके बच्चों ने भी वैसे ही रहे। मतलब ये धीरे धीरे परंपरा Murgod जी के घर में चलती रही।
तो बहुत ही आ, अच्छा था और आ, ऐसे अच्छे घर में मैं चली गई, इसका मुझे बहुत ही अभिमान है कि मैं एक अच्छे घर में पहुंच गई। कभी कोई गाली नहीं, कभी ज़ोर से बोलना नहीं, मतलब सिर्फ उनका जो गुस्सा आता था वो सिर्फ आंख में नज़र आता था। कभी कोई आज तक उन्होंने कभी कोई आ, मतलब ऐसे गलत शब्द यूज़ नहीं किए। तो मुझे मैं बहुत ही खुश निस्मत खुशकिस्मत की थी कि ऐसा घर मुझे मिला। और फिर आगे मैं ऐसे ही इनके घर के बारे में और अलग अलग बातें आपको बताती रहूँगी। तब तक के लिए नमस्कार।